द पार्थियंस जो शकास थे उन्होंने डोमिनेट डोमिनेशन किया हमारा नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया पर, ठीक है ना? और उनके फॉलोअर हुए हमारे काफ़ी ज़्यादा पार्थियंस थे। ओरिजिनली जो पार्थियंस थे वो हमारे वो हमारे ईरान में रहते थे और वो इंडिया आ गए थे। जो पार्थियंस थे वो हमारा अदर फॉरेनर्स के तरह की हमारे फॉरेनर्स थे। उसके बाद ये हमारा integral part of Indian society बन गए थे। इंडिया में आ गए थे, इंडिया के रहने लगे थे, तो इंडिया की काफ़ी सारी चीज़ें इन्होंने एक्सेप्ट करी होंगी, तो इसकी वजह से ये हमारा एक इंटीग्रल पार्ट हो गए थे इंडियन सोसाइटी का। जो कुषान्स थे, जो कुषान्स थे वो हमारे नोमैडिक पीपल्स थे, जो कि रहते थे हमारे माउंटेन्स में, जो कि नॉर्थ सेंट्रल एशिया में है, जो कि हमारे आ, मतलब पड़ोसी हैं चाइना के, ठीक है ना। जो कुषान्स थे वो रूल रूल कर रहे थे हमारे सेंट्रल एशिया में, सेंट्रल एशिया में और नॉर्थ वेस्ट इंडिया में। जो दो मेजर सेंटर्स थे इनके पावर के, वो हमारे पुरुष वो हमारे पुरुषपुरा, पेशावर और मथुरा में था। जो तक्षशिला है वो हमारा पार्ट था इनके एम्पायर का। इसके बाद इन्होंने ऑक्यूपाइड करा हमारे पूरे कश्मीर को, देन पंजाब, जो कि इस टाइम पे हमारा राजस्थान भी है, एंड उत्तर प्रदेश। इसके बाद कुषांस ने कंट्रोल किया हमारे सिल्क रूट को। Silk route is a very important concept of this chapter. ये आगे आएगा, मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगी। कैड्रिफाइसिस, कैड्रिफाइसिस सेकेंड, कनिष्का, ये हमारे इंपॉर्टेंट रूलर थे कुषाण डायनेस्टी के। इसके बाद जो कनिष्का थे वो हमारे मोस्ट फेमस कुषाण रूलर थे। इन ये इन्होंने हमारा सबसे पहले इंडिया पे रूल आउट किया था, ठीक है ना, जो कि हमारी टेरिटरीज थी इंडिया के बाहर की, वहाँ पे इनकी कैपिटल थी जिसे पुरुष जिसे पुरुषपुरा बोला जाता है। इस टाइम पे हम उसे पेशावर बोलते हैं, ठीक है ना। ये हमारी हिस्ट्री के नाम से जानी जाती है। आ, इसके पीछे हमारे दो रीजंस हैं। सबसे पहले इन्होंने जो स्टार्टेड किया था, इनका जो एरा था वो 78 एडी में था, जो कि इस टाइम पे सखा एरा के नाम से जाना जाता है, और इन्होंने इसी को यूज्ड किया था यूज्ड किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लेकर। सेकेंडली इन्होंने एक्सटेंड किया था हमारा होल हार्टेड पैट्रोन पैट्रोनेज को।
ठीक है? संरक्षित किया था हमारे बुद्धिज्म लोगों को, उनकी आर्ट को, उनकी कल्चर को, सब चीज़ों को। जब इन्होंने रिज़ाइन किया, जो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, वो हमारी कश्मीर में हुई थी। जो बुद्धिस्ट, बुद्धिज्म जो थे, वो हमारी formally divided into the two sects two sects में हमारे क्या थे? डिवाइडेड थे, जिनको हम महायान्स भी बोलते हैं, हिनायान्स भी बोलते हैं। जो महायान्स थे, वो हमारे प्रोमिनेंट बने कनिष्का के रिज़ाइन के बाद। कनिष्का जो थे, वो हमारे ग्रेट पैट्रोन्स थे मतलब संरक्षण करते थे हमारे आर्ट्स का। इसके अलावा हमारी संस्कृत के लिटरेचर का। हिज उनके जो मेमोन्स थे, वो हमारे आ, उनके जो मेमोन्स थे, वो हमारे काफ़ी ज़्यादा प्रशंसा करते थे हमारे ग्रेट रूलर की। और उसके बाद हमारे अशोका ग्रेट रूलर निकल कर आए। Impact of the Central Asia contact. देखिए better use of the houses in the warfare. देखिए जो सखास थे, कुशांस थे, वो एक्सीलेंट थे हमारे हाउसमैन में। इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था आ, लगाम को और सैडल्स को, ठीक है ना। इसके अलावा इन्होंने इंट्रोड्यूस किया हमारे turban, trousers, heavy long coat, जो कि नेसेसरी थे हमारे जब भी हम हाउस राइडिंग कर रहे हैं तब के लिए। इसके अलावा भी ये लोग कैप, हेलमेट, बूट्स वगैरह भी यूज़ किया वॉरियर्स के लिए, जिससे कि वो अपने आप को प्रोटेक्टिव महसूस कर सकें। इसके अलावा इन्होंने इंट्रोड्यूस किया एक इफ़ेक्टिव फॉर्म ऑफ मिलिट्री, ठीक है ना। मतलब मिलिट्री की भी एक इफ़ेक्टिव फॉर्म होनी चाहिए, यूनिफॉर्म होनी चाहिए, जिससे कि वो उनके पास वेपन्स होने चाहिए फाइटिंग्स के लिए, जिससे कि वो अपने आप को प्रोटेक्टेड प्रोटेक्शन दे पाएँ और दूसरों से भी लड़ पाएँ, ठीक है ना। इंडिया में जो न्यू पॉलिटिकल सिस्टम है, ये मैं आपको बाद में समझाऊंगी, ये मैं आपको नहीं समझा रही हूँ अभी, ठीक है ना। इसकी वीडियो मैं आपको बाद में भेज दूंगी, ये आप अभी छोड़ दो। ट्रेड एंड कॉमर्स की बात करते हैं। जो इंडिया है उन्होंने स्टार्टेड किया था good idea of gold from the Alai mountain से। मतलब इन्होंने अलाइन माउंटेन से क्या किया, गोल्ड को कलेक्ट करना शुरू किया, जो कि सेंट्रल एशिया में था। जो कुशांस थे उन्होंने कंट्रोल किया था इस पार्ट को। और सिल्क रूट यहाँ से पास आउट होना शुरू होने लगा, स्टार्टेड हुआ, चाइना में गया, then China के बाद चाइना से होते हुए Central Asia, Afghanistan, Western Asia. ये जो रूट था ये हमारा ग्रेट सोर्स ऑफ इनकम बना कुशांस के लिए, ठीक है ना। इसके अलावा यहाँ पे टोल टैक्सेस, जो भी बिजनेस करते थे इस रूट से उनको टोल टैक्सेस देना पड़ता था।
रिटर्न ऑफ़र में ये लोग क्या करते थे, उन लोगों को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते थे। जो भी चोर हुए, उचक्के हुए, उनसे ये क्या करते थे, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते थे। जो कुशांस थे वो यहाँ पे टैक्सेस कलेक्ट करते थे और उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते थे। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बिज़नेस रहा ये सिल्क रूट का कुशांस के लिए। सिल्क रूट उस टाइम का सबसे ज़्यादा फ़ेमस रूट था। जो रोमन गोल्ड स्टार्टेड हुआ, इंडिया में आया, ठीक है ना, क्योंकि उस टाइम पे ये काफ़ी ज़्यादा फ़ेमस था। जो कुशांस थे उन्होंने, जो कुशांस थे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कस्टम ड्यूटी लगाया ट्रेडर्स पे, जो लोग बिजनेस कर रहे थे उन पर। जो सिल्क रूट था वो एक तरह से सीरीज थी हमारी एंशियंट रूट की, एक बहुत लंबी सीरीज थी इंडियन रूट की, जो कि चाइना से लेकर मेडिटेरियन सी और उसके बाद रोमन एम्पायर तक जाती थी, ठीक है। जो सिल्क रूट था ये हमारा ट्रेड रूट नहीं था। जो ट्रेडर्स, जो ट्रेडिंग थी वो हमारे सिल्क के साथ हो रही थी, जो कि डिफरेंट डिफरेंट हमारे कम्युनिटी में जा रही थी ट्रेडिंग्स के लिए। मतलब ये और किसी बिजनेस के लिए नहीं था, सिर्फ ये सिल्क के ही लिए ही था। Silk route only for the silk business, ठीक है। यहाँ पे precious stones, gold, ivory, exotic animals, plants, ये सब कुछ यहाँ से ट्रांसफॉर्म होता था, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा जो हमारे गुड्स थे, जैसे हमारा सिल्क हुआ, ये हमारा काफ़ी रिमार्केबल आइटम था यूरोप के लोगों के लिए, क्योंकि इसके मुताबिक कोई भी वंडर नहीं था। जो कुशांस थे वो हमारे सबसे पहले फर्स्ट रूलर्स थे इंडिया के, जिन्होंने इश्यूज किए थे गोल्ड के कॉइन्स, जो कि लार्ज स्केल पर भी। जो कुशांस थे वो कंट्रीब्यूट कर रहे थे एक great deal to the riches of the India. मतलब एक काफ़ी अच्छी डील हो रही थी इंडिया को लेके, इंडिया काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर के साथ वो रिच भी हो रहा था। महायान बुद्धिज्म, देखिए जो महायान है एक न्यू फॉर्म निकल कर आई हमारे बुद्धिज्म की, ठीक है ना। जो महायान बुद्धिज्म यहाँ से हमारे इवॉल्व होना शुरू हुए। इसका रिजल्ट ये निकल कर आया, जो स्टैचूज थे हमारी बुद्ध की, आ, हमारे मथुरा में बनने लगी, तक्षशिला में बनने लगी। जो प्यूपर थे उन्होंने दोबारा से बिलीव करना, बोधि सत्वा में बिलीव करना स्टार्ट कर दिया था। जो प्यूपर्स थे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अटेन, मतलब एक एक पॉजिटिव तरीके से अलाइनमेंट करना शुरू कर दिया था इस रिलीजन को लेकर, बोधि बोधिसत्वा को लेकर, ठीक है ना। इसके अलावा जो बोधिसत्वम थे वो हमारे काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुए सेंट्रल एशिया में। इनका रिलीजन इतना वास्ट, इतना अच्छा था कि वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ। इसके अलावा जो बहुत सारे केव्स थे वो हमारे खाली पड़े थे, हॉलोड थे, जो कि हमारे हिल्स के नीचे थे।
ठीक है ना? मतलब हिल्स है और नीचे हमारे हॉलो है। यहाँ पे क्या होता था? जो हमारे मॉन्क्स थे वो यहाँ पे रहते थे, वेस्टर्न में भी और साउथर्न में भी, ठीक है ना? इसके अलावा जो काफ़ी सारी हमारी गुफाएँ थी वो लोकेटेड थी, ठीक है ना, इनके आसपास ही, जैसे वेस्टर्न घाट हुए वहाँ के आसपास थी। जो ट्रेडर्स थे वो भी क्या करते थे, इन इनके साथ रह लिया करते जब इस रास्ते से वो गुजरते थे, ठीक है ना। जो ट्रैवलर्स थे वो इन केव्स में रह लिया करते थे, उनसे परमिशन लेकर, क्योंकि उस टाइम पे कुछ और रहने के लिए नहीं था। गंधरा और मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट। देखिए जो फॉरेन रूलर्स थे वो काफ़ी ग्रेट पैट्रॉन्स बने हमारे आर्ट एंड लिटरेचर के। इंडिया के, के जो क्राफ्टमैन थे वो हमारे इनके कांटेक्ट में आए एंड आर्टिस्ट के कांटेक्ट में आए, जो कि सेंट्रल एशिया, ग्रीक, रोम सबके थे। जो नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटायर था हमारा इंडिया का, जिसमें गंधरा, इमेजेस ऑफ बुद्धा यहाँ से हमारे स्टार्ट हुई, जो कि हमारी ग्रीक्स में बनती थी रोमन स्टाइल में, ठीक है ना। जो बुद्धा की इमेजेस थी वो आपने देखा होगा, एक शार्प फीचर्स था, कर्ली हेयर्स है उनकी। देखो जो मथुरा का स्टाइल था उसमें बुद्धा हमारे ऐसे इमेज में आ रहे हैं, और जो गंधरा स्टाइल में उसमें हमारे बुद्धा खड़े हुए हैं। This is the main difference between this, ठीक है। अब जो दूसरा स्कूल था हमारा आर्ट का, वो हमारा काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ मथुरा में। जो इमेजेस थी वो हमारी काफ़ी ज़्यादा प्योर थी, ठीक है ना, क्योंकि वो इंडियन फॉर्म में थी। जो हमारा स्कूल था यहाँ आर्ट का वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ हमारे मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट में। लर्निंग एंड लिटरेचर की बात करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा जो ग्रेट राइटर्स थे इस पीरियड के वो हमारे अश्व अश्वघोषा थे, जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया हमारे पैट्रोन पैट्रोनेज को, जो कि कुशांस के थे। जो अश्वघोषा थे वो एक तरह से पोइट भी थे, राइटर भी थे। बुद्धा चरिता लिखा था इन्होंने, जो एक बायोग्राफी है हमारे बुद्ध भगवान की। इसके अलावा जो इंडो ग्रीक थे उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूटेड किया, काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूटेड किया हमारे आ, इंडिया के डेवलपमेंट को लेकर। थिएटर्स बनाए हैं और काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल कर्टेन्स को यहाँ पे यूज़ किया। जैसे थिएटर्स बनते हैं उसमें क्या होता है, प्लेज होते हैं विद द कर्टेन्स, ठीक है ना। जो ग्रीक्स थे, सकास थे, पार्थियंस थे, कुशांस थे, ये हमारे एक तरह से पार्ट बन गया हमारा इंडियन सोसाइटी का, क्योंकि हमारी सोसाइटी में कि इतना घुल मिल गए थे कि लगता ही नहीं था कि ये हमारे फॉरेनर्स हैं। ठीक है ना, एक तरह से इनको भी हमारी संस्कृति से काफ़ी ज़्यादा प्रेम हो गया था। और इसके अलावा ऐसा कोई भी पीरियड नहीं आया हमारे इंडियन हिस्ट्री में जब जो फॉरेनर्स थे जिन्होंने एब्जॉर्ब मतलब फॉरेनर्स जो थे उन्होंने हर चीज़ को एब्जॉर्ब किया, हमारी सोसाइटी को एब्जॉर्ब किया, उसे लार्ज स्केल पे स्प्रेड आउट किया, उसे फैलाया। Arrival of the pilgrim during this entire period जो बुद्धिज्म थे हमारे पिलग्रिम जैसे फाहिन हुएन ये हमारे इंडिया आए। ये हमारे तीर्थयात्री थे जो कि इंडिया है और ये चाइना में रहते थे। ठीक है ना, इन्होंने ए, इन्होंने काफ़ी अच्छा अकाउंट लिखा है ट्रैवल और जर्नी को लेके। इनका सबसे पहले नाम हमारा इंडियन हिस्ट्री में आता है। इनके जो अकाउंट्स थे काफ़ी रिच सोर्सेज ऑफ़ इंफॉर्मेशन है इनके पास, जिसमें political, social, economic, culture, life of India के एक्सप्लेनेशन दिया गया है। इसके अलावा जो हमारे फॉरेनर्स थे, उन्होंने काफ़ी अच्छा point of view spread out किया है इन चीज़ों को लेकर। ठीक है ना? काफ़ी फ्रेश है, न्यू लुकिंग है और इसकी जो कंडीशन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है इंडिया की विजिटिंग को लेकर। Emerge of the Bhakti culture. Bhakti is a path of belief. जो भक्ति एक है वो एक पाथ है बिलीव्स का, जहाँ पे इंसान डिटीज़ में ट्रस्ट करता है, उसमें फेथ रखता है। मतलब जैसे हम एक मूर्त में फेथ रखते हैं, जैसे मीरा कृष्ण में फेथ रखती थी, वो उनको अपना पति मानती थी। हम भी भगवान की पूजा करते हैं, क्यों? Because we are the भक्त। हम भरोसा करते हैं, हम खुद पे नहीं कर पाते तो हम भगवान पर करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये एक भरोसे के पात्र होते हैं। जो डिवोशन था, ठीक है ना, हमारे डिटीज़ को लेकर, मतलब हमारा हम कौन से डिटीज़ को चूज़ करते हैं, उस वजह से हमारे भक्ति को भी एक अच्छा पाथवे मिला यहाँ पर। काफ़ी ज़्यादा डिवोटीज़ जो हैं वो आज भी वर्शिप करते हैं, अपने डिटीज़ को खुद चूज़ करते हैं कि कोई कृष्ण भगवान को मानता है, कोई विष्णु भगवान को मानता है, कोई शिव जी को मानता है, कोई माँ लक्ष्मी को मानता है, कोई गणेश भगवान को मानता है, कोई साई भगवान को मानता है, ठीक है ना। इसके अलावा भी हमारे डिफरेंट डिफरेंट चॉइसेस हैं, जो भी आपको अच्छा लगे या जिसमें भी आपकी शक्ति हो, भक्ति हो, आप उसे ले सकते हैं। लेकिन जो डिटीज़ में भरोसा होता है लोगों का, वो आज भी बिल्कुल प्योर होता है।
जो डिटीज़ है वो एक तरह से हमारी फॉर्म है मतलब हमारे जो डिज़ायर्स हैं, जो हम देखना चाहते हैं, जो महसूस करना चाहते हैं, वो कहीं ना कहीं हमें उस मूर्त में दिख ही जाता है। इसके अलावा यहाँ पे कास्ट को लेके ऐसा कुछ भी नहीं है, किसी भी कास्ट का इंसान कुछ भी आ, किसी भी भक्ति के पाथ को क्या कर सकता है, फॉलो कर सकता है। इसके अलावा जो टाइम है हमारा भक्ति का, वो हमारा एक सेंट्रल फीचर है, जो कि सिर्फ हमारा हिंदूज़ में देखने को मिलता है, जिसमें शिवा भी है, विष्णु भी है, दुर्गा भी है, जो कि मेन डिटीज़ में हमारे आते हैं। यहाँ पे कोई भी एलोब्रेशंस नहीं है, कोई भी मतलब इतना नहीं कि ज़ोर ज़बरदस्ती है कि यही करना है, नहीं, जो भी आपको अच्छा लगे आप वो कर सकते हैं। ठीक है ना, आप इंडिविजुअल वर्शिप कर सकते हैं, आप सबके साथ मिलकर वर्शिप कर सकते हैं, आप जोर देकर वर्शिप कर सकते हैं। ठीक है ना, जो भी आपको बेटर लगे आप वो चूज़ कर सकते हैं। फाइनली आपका चैप्टर फिनिश हो चुका है, किसी को कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you. इसका जो एक सिंगल पार्ट है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर आउट कर दूँगी। Thank you, bye bye.